banner of war के पिछले वीडियोस में हमने देखा कि कैसे आयरन मैन और बाकी सभी ने प्लानिंग की, थॉर और Hulk की फाइट देखी और Odin का banner से फाइट करना भी देखा। अब वो banner की किसी मेमोरी में है। Odin banner से पूछते हैं ये कौन सी जगह है। सो हेलो दोस्तों, welcome to comicbazi. अगर आप लोगों ने इस स्टोरी के पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और हाँ, एक बात और, सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिया करो यार, इससे मोटिवेशन मिलता है और बिना मोटिवेशन के काम करते मज़ा नहीं आता। तो चलो फिर without wasting your time let's begin. Odin के पूछने पर banner बताता है कि ये जगह एल पासो है जहां Hulk ने कांड किया था। banner कहता है नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, ये क्यों हो रहा है? मैं ये सब अपने माइंड में लॉक कर चुका हूँ, मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। Odin कहते हैं देखो तुम्हारा सिस्टम डाउन हो चुका है और तुम्हारा सब कुछ एक्सपोज हो चुका है, तो अब बताओ कि यहाँ क्या हुआ था और तुम इतने डरे हुए क्यों हो। banner कहता है मैं मैं ये सब नहीं करना चाहता था। तो एल पासो में हुआ कुछ यूँ था कि banner अपने लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा होता है कि तभी किसी बंदे के हाथ लगने की वजह से पास में रखा मग banner के लैपटॉप पर गिर जाता है। banner के अंदर Hulk की रेज एकदम बॉयल हो रही थी, लेकिन अगले ही पल हम देखते हैं कि पास में बैठा बंदा उसकी स्किन ग्रीन होने लगती है। banner ये देखकर हैरान था कि तभी वो न्यू ट्रांसफॉर्म्ड Hulk banner को उठाकर फेंक देते हैं और देखते ही देखते Hulk का रेज वहां मौजूद सभी लोगों में इन्फेक्शन की तरह फैलने लगता है, यानी कि वहां पर मौजूद सभी लोग कहीं ना कहीं अब Hulk बन चुके थे। ये सब मेरी वजह से हुआ, banner कहता है। मेरे सामने अंधेरा छा गया था, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। जब मुझे होश आया तो मुझे समझ आया कि Hulk को मैं कंट्रोल नहीं कर सकता था, क्योंकि उस दिन ड्राइवर सीट पर मैं नहीं था। मुझे पता नहीं कि वो सब कैसे हुआ। गाइस, ऐसा लग रहा था कि banner पोजेस था और उसने बिना Hulk के ही वहां पर सभी बंदों को बहुत बुरी तरह से मारा, यानी कि उसने वहां पर मौजूद सभी न्यू ट्रांसफॉर्म्ड HULKS को मार दिया और कितनी बुरी तरह से मारा वो तो आप देख ही रहे हैं। और जब banner होश में आया तब सब कुछ खत्म हो चुका था। सारी रात मैं वहीं पर बाहर बैठा रहा और उस आग को देखता रहा और सोचता रहा कि मुझे इसी के अंदर होना चाहिए था, मुझे भी मर जाना चाहिए था। मैं इंतज़ार करता रहा कि कोई आए और मुझे मरने में मेरी हेल्प करे, पर ऐसा नहीं हुआ। बस इसीलिए मैंने Hulk को यूज़ करने का डिसाइड किया, जैसे कि उसने मुझे यूज़ किया।
Odin पूछते हैं, लेकिन तुमने ये सब कुछ कैसे किया? आई I mean mean, तुम्हारे माइंड में तो मैजिक भी काम कर रहा है। कि तभी वहां पर थंडर की स्पार्किंग होना शुरू हो जाती है। banner पूछता है, ये ये क्या हो रहा है? Odin समझ चुके थे कि ये Thor है। वो मना करते हैं कि नहीं, अभी नहीं Thor, लेकिन Thor नहीं रुकता। वो Odin को वापस अपने हैमर में बुला लेता है। Odin Thor को कहते हैं कि मुझे थोड़ा और टाइम चाहिए, मुझे वापस भेजो। बट Thor उनकी नहीं सुन रहा था। वो कहता है, हमारे पास वक्त ही तो नहीं है। इधर banner भी बोलता है, नहीं Thor मत करो। लेकिन Thor ये नहीं सुन पा रहा था कि तभी वहां पर आयरन मैन एक सेलेस्टियल साइज आर्मर में आ जाता है और कहता है, बहुत वक्त हो गया है Hulk, कोई तोड़ फोड़ नहीं है ना, लेकिन मैं चाहता हूं कि तुम इस व्हीकल से बाहर आ जाओ। इधर banner अपनी ही दुनिया में था। वो देखता है कि लाइट आसमान को जला रही है, वो सब कुछ खत्म कर रही है। banner बहुत दुखी था, जो भी हुआ या जो भी आगे होने वाला था। वो अभी भी रो रहा था। वो देखता है कि रेज बढ़ रही है और जब रेज बढ़ती है तो क्या होता है ये सब उसे बहुत अच्छे से पता है। इधर आयरन मैन Hulk के ऊपर गोला बारूद गिराने लगता है। पहली बार ब्लैक हैंड ऑफ गॉड पर इस तरह की लड़ाई की जा रही थी। यहाँ इतनी पावर्स को रिलीज किया जा रहा था कि मानो ब्लैक हैंड गॉड पर सूरज उतर आया हो। यहाँ मौजूद सभी लोगों को बायफ्रॉस्ट के जरिए सेफ जगह पर टेलीपोर्ट कर दिया गया था। यहाँ पर वो हो रहा था जो कभी किसी ने नहीं देखा होगा। ब्लैक हैंड ऑफ गॉड बर्बाद हो रहा था। आयरन मैन Hulk के ऊपर गोला बारूद लगातार बरसाता ही जा रहा था, लेकिन Hulk वो एकदम डट कर खड़ा था। आयरन मैन कहता है, बॉस आखिर ये क्या चल रहा है? मैंने सेलेस्टियल की बॉडी का यूज करके ये आर्मर बनाया है ताकि हम Hulk की सारी गामा रेडिएशन उसमें चूस सकें, ताकि वो हमें और बाकियों को ज़्यादा नुकसान ना पहुंचा पाए और मामला आसानी से सुलझ जाए। लेकिन ऐसा कुछ होता तो दिखाई नहीं दे रहा है। गाइस, आयरन मैन यहाँ Hulk को मारने के लिए नहीं बल्कि किसी तरह उसकी पावर्स को कम करने आया है, क्योंकि उसकी पावर्स की कोई लिमिट नहीं है, क्योंकि जितना ज़्यादा वो गुस्से में आएगा उतनी ही पावर Hulk की बढ़ती जाएगी। तभी आयरन मैन का एआई बॉस बोलता है, इनकरेक्ट, क्योंकि Hulk के अंदर की एनर्जी खत्म ही नहीं हो रही थी। आयरन मैन कहता है, क्या आखिर ये कैसे हो रहा है? इसके पास इतनी पावर्स कहाँ से आ रही हैं, जबकि मैंने इसकी बहुत सी गामा रेस को खींच लिया है। कुछ वक्त के लिए Hulk banner बना, लेकिन फिर वो वापस से Hulk बन जाता है। तो बस यही बात आयरन मैन को समझ में नहीं आ रही थी कि आखिर ये कैसे हो रहा है।
Thor भी ये देखकर समझ चुका था कि आयरन मैन का ये प्लान काम नहीं कर रहा है और तभी हम देखते हैं कि Hulk थोड़ा सा टाइटन Hulk के फॉर्म में चेंज होता है और अपने मुंह से एनर्जी का ब्लो मारकर आयरन मैन के आर्मर को हिट कर देता है। आयरन मैन का सिस्टम इनिशियल सिस्टम डैमेज होने की खबर देता है। तो इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो ख़त्म होता है। स्टोरी काफ़ी खतरनाक होती ही जा रही है। Hulk को रोकना तो सभी एवेंजर्स के लिए काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। आगे देखने के लिए बने रहिए comicbazi के साथ। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.